हेलो दोस्तों मैं सवरो मलिक आप सभी का टोपिक स्टेडे में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज के ओनलाइन टेस्ट में हम देखने वाले सविधान के 40 ऐसे महत्पून परसन जो की बार बार पूछे जाते हैं तो सारे परसन एक इसी वीडियो में हम डिसकस कर लेंगे बट एक सर्त रहेगी कि आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेंगे 40 में से आप कितने सही कर पाते हैं वो भी मुझे कमेंट बोक्स में बताएंगे और वीडियो को सेर जरू करेंगे ताकि दूसरे बच्चों तक भी पहुंच सके और देखे अगर आप चाहते हैं लगातार आपको इस तरीकी के ओनलाइन टेस्ट मिलते रहें तो नीचे रैडिकल के बटन को दबा करके बैल आइकन को ओन कर लीजेगा आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुंचने स्टार्ट हो जाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट को हर एक कोशन में आपको मिलेंगे 5-6 सेकिंड तो आप जो भी कोशन का आंसर आता होगा नीचे कमेंट बोक्स में बता सकते हैं और वीडियो के एंड में 40 में से आपने कितने सही करे वो भी आप मुझे प्लीज कमेंट बोक्स में जरूर बतेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कोशन है बंगाल में सर उच न्याले की इस्थापना कब की गई थी बिल्कुल सही अगर आप यहां पे ओप्शन बी लगा रहे हैं तो वेरी गूड राइट आंसर बी हो जाएगा कोशन नमबर टू पीटर्स इंडिया एक्ट कब आया बिल्कुल सही अगर आप यहां पे ओप्शन डी लगा रहे हैं तो वेरी गूड राइट आंसर डी हो जाएगा ठीक है भई कोशन नमबर टूरी किस कानून के अंतरगत बारत में दाश पर्था को गैर कानूनी गोशित किया गया था बिल्कुल सही अगर आप यहां पे ओप्शन सी लगा रहे हैं तो वेरी गूड राइट आंसर सी हो जाएगा ठीक है कोशन नमबर फोर करमचारियों की न्यूक्ति के लिए परतियोगी परिक्षा की विवस्ता किस अधिनियम द्वारा की गई थी बिल्कुल सही अगर आप यहां पे फोर का राइट आंसर ओप्शन बी लगा रहे हैं तो वेरी गूड राइट आंसर बी हो जाएगा ठीक है भई कोशन नमबर फाइब गवर्नर जन्रल की परिसद में किस पर्थम भारत्य की न्यूक्ति की गई थी तो पांचवे का राइट आंसर यहां पे हो जाएगा आपका ओप्शन बी इस राइट आंसर ठीक है कोशन नमबर शिक्स नगरिये सव सासन से संबंदित सविदान संसोधन कोन सा है कोशन नमबर शिक्स बताएगा बिल्कुल सही यहां पे शिक्स का राइट आंसर आपका ओप्शन बी हो जाएगा ठीक है दुएज सासन परणाली किस कानून के अंतरगत लागू की गई तो यहां पे साथवे का राइट आंसर आपका ओप्शन बी हो जाएगा ठीक है भई बी इस दर राइट आंसर कोशन नमबर एट भारत में महिलाओं को वोट देने का अधिकार कब दिया गया बहुत अच्छा कोशन है तो यहां पे आठवे का राइट आंसर ओप्शन ए हो जाएगा ठीक है चलिए नेक्स कोशन पर जलते हैं कोशन नमबर नाइन पंचायतों से संबंदित सविदान संसोदन कौन सा है बिल्कुल सही यहां पे नोवे का राइट आंसर ओप्शन बी हो जाएगा ठीक है आप साथ ही साथ प्लीज कमेंट करते रिएगा कमेंट बोक्स में जो भी आंसर आपसे आते होंगे कोशन नमबर टैन संग्या न्याले एवं संग्या बैंक की इस्थापना किस अधिनियम के अंतरगत हुई थी कोशन नमबर टैन ओप्शन सी यहां पे राइट आंसर हो जाएगा ठीक है चले कोशन नमबर लेविन भारत की सविदान सबा का निर्मान निमिन मेंसे किसके तहत किया गया था तो ग्यारवे का राइट आंसर हैं यहां पे हो जाएगा बहुत ही अच्छा और बहुत ही मतलब पोपुलर कोशन है यह बहुत बार पुछा आ चुका है ओप्शन सी यहां पे राइट आंसर हो जाएगा कोशन नमबर ट्वेल सविदान सबा की पर्थम बैटक 9 दिसंबर 1946 को गटित हुई इसके पर्थम ए इस्थाई अध्यक्स कोन थे यह भी काफी अच्छा कोशन और चर्चित कोशन है बिलकुल सही यहां पे बार वे का राइट आंसर आपका ओप्शन ए हो जाएगा वैरी गूट ठीक है बार वे का राइट आंसर ए हो जाएगा कोशन नमबर थर्टीन सविदान सबा के सलाकार पद पर किसे चुना गया देखे बिलकुल सही है यह भी काफी अच्छा कोशन है यह सारे कोशन वो हैं जो मतलब हम जादा पढ़ते नहीं है ठीर्टीन का राइट आंसर आपे हो जाएगा कोशन नमबर फोर्टीन डाक्टर अंबेड का निर्वाचन कहां से हुआ था ठीक है यह भी आपका बहुत अच्छा कोशन है कहां से हुआ था तो फोर्टीन का राइट आंसर आपका हो जाएगा बिलकुल सही अगर आप यहाँ पर उप्शन सी लगा रहे हैं तो वेरी गूट कोशन नमबर फिप्टीन सविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई तो यहाँ पर फिफ्टीन का देखे राइट आंसर हो जाएगा आपका ओप्शन सी तो ओप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ठीक है कोशन नमबर 16 मत अधिकार के लिए न्यूनितम आयू 21 वर्ष से घटा कर 18 वर्ष किस सविधान संसोधन के अंतरगत की गई यह भी काफी अच्छा कोशन है तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा बिल्कुल सही अगर आप ओप्शन B लगा रहे हैं तो very good राइट आंसर बी हो जाएगा चलिए नेक्स कोशन पर चलते हैं कोशन नमबर 17 सविधान सवा में कितनी समीतियों का गठन हुआ तो 17 का राइट आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही है अगर आप ओप्शन C लगा रहे हैं कोशन नमबर 18 मूल भारतिय सविधान में अनुसूची की संख्या कितनी थी तो बिल्कुल सही है एटीन का राइट आंसर यहाँ पर ओप्शन B हो जाएगा ठीक है भई कोशन नमबर 19 सिक्किम को भारत संख में कौन से राज्य के रूप में सामिल किया गया तो 19 वे का राइट आंसर आपका हो जाएगा बिल्कुल सही है अगर आप यहाँ पर ओप्शन B लगा रहे हैं तो very good राइट आंसर भी हो जाएगा कोशन नमबर 20 रूप से किन सविधानिक प्रवधानों को लिया गया है तो 20 का यहाँ पर राइट आंसर आपका ओप्शन बिल्कुल सही है यह हो जाएगा 21 फ्रांस से भारतिय सविधान में किन किन प्रवधानों को सामिल किया गया है तो 21 का यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हाँ बिल्कुल सही है अगर आप यहाँ पर ओप्शन D लगाने तो very good राइट आंसर D हो जाएगा question number 22 बारतिय सविधान में दक्सिन अफ्रीका से सामिल प्रवधान है बिल्कुल सही है राइट आंसर आपका A भी है ठीक है B भी है अनिके option C राइट आंसर हो जाएगा तो A और B दोनों हो जाएगे अनिके option C is the right answer question number 22 देखे आदे से जादा टेस्ट आपका हो चुका है तो प्लीज इसी बात पर एक बार लाइक और सियर कर दीजे अपने सभी दोस्तों को question number 23 बारत का सविधान भारत को क्या गोशित करता है बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पर 23 का राइट आंसर option B लगा रहे हैं ठीक है question number 24 भारत सविधान में यह देखे आप गलत हो गया धर्म निर्पेक सब्द कब जोड़ा गया यह यहाँ पर होगा ठीक है तो बिल्कुल सही यहाँ पर राइट आंसर option C हो जाएगा ठीक है यह 1976 में जोड़ा गया था ठीक है जो अपना प्रिम्बल है उसमें तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा यह 1976 25 बारतिय सविधान की प्रस्तावना को किसने राजनेतिक कुंडली कहा तो 25 भी बहुत अच्छा कोश्चन है अभी यह किसी एक्जाम में पूछा गया था तो राइट आंसर हो जाएगा 25 का A यह बिल्कुल सही आंसर है 26 बारत का लदू सविधान किस सविधान संसोधन को कहा जाता है यानि कि मीनी कॉंस्टिट्यूशन किसको कहा जाता है यह आपको बताना है तो बिल्कुल सही है आपे ओप्शन 26 का C हो जाएगा राइट आंसर ठीक है 42 अमिडमेंट एक्ट है 42 अमिडमेंट एक्ट 1972 इसको मीनी कॉंस्टिट्यूशन भी कहा जाता है ठीक है तो यहाँ पे कोश्चन नमबर 27 किस संसोधन के अंतरगत बासिय आधार पर राज्यों का पून गठन किया गया कोश्चन नमबर 27 बताईए तो बिल्कुल सही है आपे 27 का राइट आंसर ओप्शन C हो जाएगा ठीक है भई नेक्स 28 है भारत को गन राज्ये कब गोसित किया गया तो बिल्कुल सही है सभी को पता है उप्शन D यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कोश्चन नमबर 29 फजल अली आयो के सदर्श्य निमिन में से कौन थे 29 का राइट आंसर आपे बिल्कुल सही जा रहा है अगर आप उप्शन D लगा रहे हैं तो यह सभी सदर्श्य थे ठीक है कोश्चन नमबर 30 पहला सविदान संसोधन की परमुक विशेषता क्या है तो बिल्कुल सही है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन C ठीक है तो तीसवे का राइट आंसर C हो जाएगा कोश्चन नमबर 31 वर्स 2000 में कितने राज्य अस्थित्म में आए तो बिल्कुल सही है यहाँ पर राइट आंसर B हो जाएगा कोश्चन नमबर 32 भारत के 29 राज्य का नाम क्या है तो बिल्कुल सही है यहाँ पर ओप्शन B राइट आंसर हो जाएगा कोश्चन नमबर 33 गोरव पूर्ण अपराद अधिनियम 1978 किसे संबंदित है तो 33 का यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन C इस राइट आंसर कोश्चन नमबर 34 भारतिय सविधान में मूल करते विए किस समीति की सिफारिस पर समलित किये गए 34 तो बिल्कुल सही है आपे राइट आंसर ओप्शन B हो जाएगा ठीक है भई चलिए नेक्स कोश्चन पर चलते हैं कोश्चन नमबर 35 भारतिय मूल अधिकारों का वर्ण किन अनुच्छेदों में है बारतिय मूल अधिकारों का वर्णन किस अनुच्छेदों में है तो आपका 35 का राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन B यानि की बारा से पैंधिस तक के अनुच्छेदों में ठीक है आर्टिकल ट्वेल से थर्टिफाइब तक ओश्चन नमबर 36 से वर्ण नाइन्टीन सेवन्टी सिक्स में उन्नीस सो चंतर में कितने मूल करतव्य सविधान में जोड़े गए थे तो बिल्कुल से यहां पर 36 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ओप्शन A ठीक है कोश्चन नमबर 37 राज्ये की लोक सेवाओं में नियाय पालिका को कार्य पालिका से पर्थक करने का प्रवधान किस अनुच्छेद में वर्णित है तो 37 का राइट आंसर यहां पर ओप्शन D हो जाएगा ठीक है ओप्शन D is the राइट आंसर कोश्चन नमबर 39 अनुच्छेद 17 किस से सम्बंदित है तो यहां पर 38 का राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन C ठीक है कोश्चन नमबर 39 अभिवेक्ति की सवतंता पर राज्य किन मुद्दों के कानन परतिबंद लगा सकता है कोश्चन नमबर 39 बिल्कुल सही अगर आप यहां पर ओप्शन D लगा रहे हैं तो वेरी गूट राइट आंसर D हो जाएगा कोश्चन नमबर 40 किन मौलिक अधिकारों को किसी भी विशेश इस्थिती में निलंबित किया जा सकता है तो बिल्कुल यहां पर 40 का राइट आंसर यहां पर हो जाएगा ओप्शन D देखें यहां पर अनुच्चेद 20 और 21 को ठीक है किन मौलिक अधिकारों किसी भी विशेश इस्थिती में निलंबित किया जा सकता है यहां पर यह अनुच्चे 20 और 21 को लंबित किया जा सकता है देखें यहां पर कोश्चन नमबर 40 में मुझे कुछ डाउट लग रहा है मिस्प्रिंट है यहां पर यहां पर यह होगा कि निलंबित नहीं किया जा सकता है क्योंकि आर्टिकल 41 जो है इसको लंबित नहीं किया जाता है ठीक है ठीक है तो आर्टिकल 21 जो है इसको सस्पेंड नहीं किया जा सकता और आई थिंग 20 को भी सस्पेंड नहीं किया जाता है तो यह इसमें थोड़ा सा कन्फूजन है मैं आपको किलियर करके नेक्स्ट वीडियो में आफि नीचे डिस्केप्शन बोक्स में बता दूँगा ठीक है तो वहाँ पे चेक कर लीजेगा या फिर अगर आपको पता है तो अच्छी से एक्स्प्लेइन कर दीजे नीचे कमेंट बोक्स में मैं उसको पिन कर दूँगा ताकि दूसरे बच्चे भी देख सकें ठीक है चले कोशन नमबर फोटीवन पर जाते हैं वर्ष दोजार बारा में उस्तम जालने ने किस अधिकार को जीवन जीने का अधिकार में सामिल किया है तो यहां पर देखे 41 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ओप्शन भी रहेगा क्योंकि यहां पर फोटीवन का अधिकार 21A में जोड़ा गया था जिसमें 14 साल तक के बच्चों को फिरी शिक्सा एजुकेशन लेने का अधिकार था ठीक है तो अगर इसमें भी कोई आपको लगता है कि मैंने कुछ गलत बताया तो प्लीज कमेंट बॉक्शन बताएगा ठीक है वो मैं बनाम भारत संग वाद किस मूल से मूल अधिकार से संबंदित है तो 42 का यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन 43 सविधान का हर्द्य तथा आत्मा किस अनुच्छेद को कहा जाता है तो यह भी काफी अच्चन और रिपीटिड कोशन है आपे ओप्शन डी हाँ पर राइट आंसर हो जाएगा तो आशा करता हूं कि आज का टेस्ट भी आपको पसंद आया होगा और यह इसके आंसर है इस लिंक मिलेगा उसको जोइन करके पीडियाप डाउनलोड कर सकते हैं आप मुझे भी फोलो कर सकते हैं फेस्बुक इंस्टाग्राम कहीं पर भी अगर आपको कोई भी प्रसनल डाउट है कुछ भी आप पूछना जाते तो डारेक्ट मैसीज करके पूछ सकते हैं बस आपको स सोरब मलिक से यू आर ए भी एच फिंट करेंगे मिल जाएगा और इसी तरीके से लगाता टेस्ट लगाएंगे तो तो अच्छे से अच्छे आपकी जीकी बन जाएगी तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार वीडियो देखने बहुत बहुत धिने वाद आपका दिन सुबो